C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है पाठ्थे चर्या पर आधारित श्रिंखला ध्वानी शाला तो आए अब जलते हैं कक्षा आठ की ध्वानी शाला में आज हम लोग एक ऐसे पाठ पर चर्चा करेंगे जिसका शीरशक है ध्वानी और इसको लिखा है सुरिकान त्रिपाठी निराला जी ने बच्चों पता नहीं आपने सुना जरूर होगा सुरिकान त्रिपाठी निराला जी के बारे में आज मेरे साथ एक बच्ची बैठी है जिसका नाम है रेनुका रेनुका आपने सुना है सुरकान तरपाथी निराला के बारे में? हांजी सुना है सुना है और क्या सुना है? उनका कुछ और भी पढ़ा है? इसके पहले भी कुछ पढ़ा है? वरदे वीना वादिनी वरदे आप लोग सुनते रहे होंगे सरस्वती पूजा के दिन सरस्वती वंदना के रूप में इसको बाकायदा आप गाते भी रहे होंगे लेकिन नहीं याद होगा कि ये निराला जी की लिखी हुई है और सुरिकान तिरपाठी निराला बस इतना ही जान लो कि एक छाया बाद इसको काल का नाम बोला जाता है योग है जिसमें चार बड़े मशुहूर कवी हुए है उस योग के कवी है उनमें पहला नाम अगर मैं लूँ तो सुरिकान तिरपाठी निराला जैशंकर प्रसाद और सुमित्र अनंदन पंत और महादेवी वर्मा ये चार महत्तुपोण कवी उसमें गिने जाते हैं और भी हुलोग है लेकिन इन चार को स्तंभ कवी कहा जाता है सुरिकान तिरपाठी निराला को रितुएं बहुत प्रिय थी बहुत से रितुओं पर उन्होंने कविताई लिखी है उन्होंने वसंत पर भी लिखी है उन्होंने वर्षा रितुपर भी बहुत से लिखी है वर्षा पर तो वह नामी लेते हैं बादल राग बादल राग इ उन्होंने बहुत सी कविताएं लिखी हैं, एक नहीं, बहुत सी, और उन बहुत सी कविताओं में जिक्राता है बादल राख का जादा, लेकिन वसंत रितु भी उन्हें उतना ही प्रिय है, ध्वनी कविता वसंत रितु से संबंधे थे, तो रितुओं को बहुत पसंद करते और रित्वों पर कविताएं लिखते थे, तो इसको रितु बंदना भी कह सकते हो, जैसे सरसुती बंदना, वैसे रितु बंदना. NCRT ने इस पर एक कारिक्रम पहले बनाया हुआ है, जिसका नाम है ध्वनी और काव्य मंजरी नाम से, तो उसका एक अंश जो गाया है वह भी आप सुन लिजेगा. अभी नहोगा मेरा अन, अभी नहोगा मेरा अन, अभी अभी ही तो आया है, मेरे वन में मृदुल वसंत, मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी नहोगा मेरा अन, अभी नहोगा मेरा अन, अरे अरे ये पाक डालियां, कलियां को मलगा, मैं ही अपना स्वप्न मिदुल कर, एरुंगा नित्रित कलियों पर, जगा एक प्रत्यूश मनोहर, जगा एक प्रत्यूश मनोहर, पुश्प पुश्प से तंद्रालस लालसा खीच लोंगा मैं, अपने नब जीवन का अमरित सहर्ष सीच दूगा मैं, द्वार दिखा दूगा फिर उनको है मेरे वे जहां अनन्त, अभी न होगा मेरा अन्त, अभी अभी ही तो आया है, मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अन्त, अभी न होगा मेरा अन्त, अभी न होगा मेरा अन्त, और उसको सुनने के बाद हम थोड़ी सी चर्चा करते हैं, मैं थोड़ी सी कविता को पढ़ने के धंग पर चर्चा करती हूँ, क्योंकि कहा जाता है कि कविता जब तक हम लोग ठीक से पढ़े नहीं, तब तक हम उसके अर्थ को नहीं समझ पाते हैं, तो उसको पढ़ करके देखते हैं, और जब मैं पढ़ूँ तो रेणु का यमत सोचना कि यही सबसे आदर्श है, इससे अलग भी तरीके हो सकते हैं, और वह अभी उतना ही अच्छे डंग से कन्वे हो रहा होग, अभी न होगा मेरा अंथ, हरे हरे ये पात, डालियां, कलियां, कोमल गात, मैं ही अपना सप्न मिरदुल कर, फेरूंगा निदृत कलियों पर जगा एक प्रत्यूश मनोहर, पुश्प पुश्प से तंद्रालस लालसा खीच लूंगा में, अपने नव जीवन का अमरित सहर्ष सीच दूँगा में, द्वार दिखा दूँगा फिर उनको, है वे मेरे जहां अनंत, अभी न होगा मेरा अंत। इस कविता को पढ़ते ही, आपके मने सबसे पहले क्या खाया लाता है? कि कर्पिजी ने ऐसा क्यों कह एक अभी न होगा उनका अंत। आपको क्या लगता है? आप अपने बारे में सोचते हो तो क्या लगता है? कि आपका अभी नहीं होगा तो क्यों नहीं अंत। कि जिस इंसान के अंदर कुछ करने की इच्छा और नया जोश आ उमंगो उसका अंत अबी नहीं हो सकता, क्योंकि इच्छाओ का अंत कभी नहीं हो बहुत बड़िया, तो तुम्हें भी बहुत सारी इच्छाएं हैं, तुम्हें भी लगता है कि मेरा अंथ अभी नहीं हो सकता, कोई कितना भी रुकाउटें आएं नरुखाहटें रुकाउटें तो आती रहती होंगे, तो तुम्हारा उस वक्त मन कहता है नहीं, निराला को को याद करती होगी, इस कविता को याद करती होगी नहीं? लगता है कि अरे अभी तो मेरा आंत नहीं होना चाहिए. साथियों मैं थोड़ा सा बता दूं कि निराला जिस समय कविता लिखना उन्होंने शुरू किया था, एक शुरुवाती दौर था, तो उस शुरुवाती या कोई और रूप हो, तो हर रूप बड़े ही संघर्ष के बाद बनता है, निराला भी उतने ही संघर्षेल थे उस समय, और वो संघर्ष के समय की कविता है, जब शुरुवाती दौर में आलोचकों ने आसानी से उनके कवितों को नहीं स्विकारा था, तो कही न कहीं इसम लिखता पढ़ता रहा है, वह जो कवि है, वह अपने आप में विश्वास है उसको, उसको कोई हरा नहीं सकता, उसको कोई निराश नहीं कर सकता, उसको कोई उसका अंत नहीं कर सकता, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो आलोचकों, चाहे कोई और हो, कोई भी उसका अंत नहीं तो कर लेंगे, तो अब इस कविता को थोड़ा से शुरुवात से पढ़ो, कि जैसे शुरुवात ही कभी कह रहा है, कि अभी अभी तो आया है मेरे वन में ब्रिदुल वसता, अब मेरे वन क्यों कहा होगा भई, उसका कोई जंगल है क्या, यानि कभी ने कोई जंगल खरिद र जीवन में मेरे बन बन रुपी जो जीवन है, उसमें अभी तो वसंत आया है, यानि अभी तो कलियां खिल रही है, अभी तो खुश्मो विखेर रही है, तो अभी नया नय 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 पत्ते आ रहे हैं, लालल कोपले आ रही है, फूल आ रहे हैं, पूरा सुगंदित बातावर और वो लोगों को कहीं एक चुनोती भरा कह सकते हो संकेब भी कर रहा है चुनोती भरा निर्देश भी दे रहा है कि नहीं तुम चाहे कितनी भी कोशिश कर लो उसका अंत नहीं कर सकते ये भी एक बहुत महत्वपुन बात है कि वो टक्कर ले रहा है जमाने से टक्कर ले रहा है कि ऐसा हो नहीं सकता कि उसका कोई अन्त कर सके तो अभी इन बातों पर हमें ध्यान देना चाहिए कि कभी ने मेरा अंत क्यों कहा होगा और कह रहे हैं प्र बर मेरा कह ळिला है यानि कहीं ने कहें उस वसंथ में वो अपने जीवन को देख रहा है, एक पूरा रूपक चल रहा है, हरे हरे ये पात, डालियां, कलियां, कोमल गात, अब सारा कह रहा है कि कैसा है, ये जो पत्यां दिखाई दे रही है, ये जो कलियां दिखाई दे रही है, ये पत्ते जो दिखाई पड़ें, ये क्या है, ये ही तो उसके शरीर ह यह जो वसंत है उसका शरीर यह है यानि यह जो हरापन है यह जीवन में जो आर्दरता है यह जो ताजगी है अभी तो उसमें हसूस कर रहा है उस ताजगी को तो इस ताजगी का अंत वहाँ भी अपने सामने नहीं देख सकता फेरूंगा निदृत कलियों पर जगा एक प्रत मतलब क्या होता है खुश्यूंगा नभी प्रतियूश का मतलब होता है पहले के सकती है उश्यूंगा इसमें जड़ा हुआ है यानि अभी तो उसने लिखना शुरू किया है आभी तो उसकी जीवन में तरह तरह के सपने आने शुरू हुए है और उन सपनों को वह कैसे छोड़ देगा कह रहा है कि निद्रित कलियों पर जो सोय हुए कलिया अभी दिखाई पड़े है न उनको वह प्रत्यूश मनोहर उनको सुबह दिखा देगा यह बहुत महत्वपुन बात है यह सिर बड़ू को वाथ कर भाद कर रहा है इसका क्या मतलब हुआ इसका ये मतलब हुआ कि देश में बदलाओ की बात कर रहा है केवल एक की बात नहीं कर रहा है ये एक व्यक्ति की बात नहीं कर रहा है जन जन में बदलाओ पूरे देश में ये उरजा हो पूरे देश में ये ताजगी हो ये माधुरी हो ये खिलापन हो यह खिलने का मौसम जिसको मैं कह रही हूँ, तो यह खिलने का मौसम पूरे देश में दिखाई पड़े, कोई एक नहीं, हर चेहरा उतना ही ताजगी भरा हुआ दिखाई पड़े, ठीक है, फिर हो कहता है कि पुश्प पुश्प से तंद्रा आलस लालसा खीच लूँगा मैं चाहें अगर कहीं में कोई आलस से होगा, किसी भी फूल में, खिलने में कहीं आलस से होगा, तो उस फूल की उस तंद्रा को, उसकी निद्रा को वह खीच लेगा, उसमें कहीं कोई लालस दिखाई पड़ेगा, किसी व्यक्त में अगर कोई लालसा होगी, कोई ऐसी इच्छा जो नहीं पूरी हो, वो ऐसी उन सब को वो कहीं खीच लेगा, वो कहने का मतलब कि उसमें वो ताकत है, उसमें वो शमता है, कि हर कह सकते हो संघर्ष के समय को एक उर्जावान ताकतवर चुनोती भरे समय में बदल सकता है, ताजगी भरे समय में बदल सकता है, अच्छा एक ब खाथ डालते हो, सड़े गले पत्तों को हटाते हो, यानि उसकी निद्रा को तुम दूर करते हो, यही है उसकी निद्रा को दूर करना, मतलब उसमें ताजगी लाना, मतलब कि अगर वह नहीं किनी कारणों से वह रोग युक्त हो गया है, तो उसको रोग मुक्त करने के लिए ह में तरह तरह के उपाय करने पड़ते हैं, बिल्कुल उसी तरह से अगर हमारे समय में, हमारे जमाने में, हमारे देश में, हमारे लोगों में कहीं किसी तरह की कमी दिखाई पड़ रही है, कोई उर्जा किनी कारण से नहीं दिखाई पड़ रही है, वो उर्जा किसी भी तरह क हो सकती है तो किसी भी कारण से अगर उनमें आलत से दिखाई पड़ रहा है और वो थोड़े निराशा भरे समय में जी रहे हैं तो उस निराशा को आशा में बदलने की शमता कभी में है वो खुद कहता है कि मैं बदल सकता हूं और उसको एक आशावान ऊर्जावान एक खिलन के समय में बदल सकता हूं सभी लोगों के चेहरों में वो ताकत और उर्जा होगी ऐसा विश्वास ये बहुत बड़ी चीज है कि जब हमारे भीतर विश्वास होगा तब हम दूसरों को विश्वास दे पाएंगे किसी दिन तुम उदास होती होगी तो तुम भी थोड़े होजाएंगे कोईwand खुश नहीं होगा तो तुम अगर निराश रहोगे तो तुमàरे आसपास का बतापरन भी एसा ही होता है ना या तुम्हारी मम्मी किसी दिन निराश होगी, तो तुम भी थोड़ी उदास हो जाती हो, होता है ना, तुम्हारी कोई मित्र ऐसी होती होगी, तभी तुम्हे ऐसा लगता होगा, यानि एक व्यक्त की उदासी या निराशा दूसरों पर प्रभाव डालती है, तो यहां लेख विश्वास, एक आत्म विश्वास उसके नहीं आएगा, तब तक वो दूसरों में विश्वास नहीं भर सकता है, विश्वास नहीं उनको जगा सकता है, और इसको उसने रूपक किस जिसका लिया है, वसंत का रूपक, तो बगीचे के रूपक से, वसंत के रूपक से उसने या बताने की कोशिश की है ये चाया बात जिसका मैंने नाम लिया था चाया बात के समय में जितने भी कवियोंने लिखाया ना साथियों चाहे प्रसाद जी की कविता पढ़ना चाहे पंत जी उन लोगोंने प्रकृति का ऐसा ही उपयोग किया है उन्होंने अपनी बात, मैं की बात, मैं मतलब अपनी बात, जो अपनी बात कहनी है, अपनी ढंग से जो सोचता है व्यक्ति, अपना जो सपना देखता है, वो सब कई बार हम प्रकृति के माध्यम से कहने की कोशिश करते हैं, ये भी एक शैली है, एक तरीका है, तो जैसे तु अभी कौन सी शैली का प्रयोग कर रहा है, क्या दिया कर रहा है, क्या वो किसी के बहाने से कह रहा है, क्या वो सीधे-सीधे कह रहा है, तो किस समय की कौन सी विश्ष्षता रही है, यह भी आपको समझ आती चली जाएगी धीरे-धीरे, और जब पढ़ेंगे, तो और भी अज जानकारी आपके हासिल होते चले जाएए तो इस पूरी कविता में अब अंतिम पंक्तियों पर आ जाते हैं, द्वार दिखा दूँगा फिर उनको है मेरे वे जहां अनन्त, अब और एक ध्यान देने की जरूद है, है मेरे वे जहां अनन्त, अब मेरे कौन है उसका अनन्त, द्वार के से खुल करके जाएगा, तो मैं सारी तंद्रा को, निद्रा को, जहां कहीं निराशा है, जहां कहीं तंद्रा है, उन सब को निद्रा को हम किस में बदल देंगे, एक ऐसा तरवाजा दिखा देंगे, जहां से सिर्फ क्या दिखाई पड़ता है, वो सपने हैं सजग कैईसे हमें अपने Pre Taxi अपने हम उस मंख़े तक पहुंचाती हैं उस लख्षय तक हम जाना चाहते हैं उस लख्षव और मंजिल को एक में मदद करती हैं यह कभी ने इसका अंपता में कहने की कोशिक किए 항상 자 Margaret और सचेतता और एक तंद्रा को छोड़ भोलना और सपनी को देखना, ये बहुत जरूरी है, सपनों की देखने की बात तो और लोगों ने भी बहुत से की है, किसने की है, बताओ, अत्मागानी ने, सपनी की सब लोग कहते हैं कि सपने देखो लेकिन आँख बंद करके नहीं, खुले आँखों से और किसने एक बहुत नाम लिया जाता है वेग्यानिक है हमारे देश के अब्दुलकलाम जी उन्होंने भी सपनों के बात कही है बहुत से लोग के आज कल कह रहे हैं शिक्षा के दुनिया में हम अक्सर ये चर्चा करते हैं तो सपने देखना खुली आँखों से सपने देखना यानि कुछ लक्षे लेके चलना कुछ मंजिल तै करके चलना ये सबसे बड़ी जरूरत है अगर हम लक्ष विहीन होंगे, अगर हम मनजिल विहीन होंगे, हैं तो हमारी रास्ते पर चलना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा तुम को पता है कि किसी दिन रास्ते पर या तो यूही घूमते हुए चलो वो भी मजा आएगा उसमें तुम्हारा लक्षे होता है कि तफरी करना, घुमना, रास्ते के पेड़ों को देखना, रास्तों को जानना, लेकिन जब मंजिल तै होती है तो तुम्हारे चरण जो है थोड़े तेज हो जाते हैं, तुम्हारे पाउं जो है और तेज चलने लगते हैं और आगे आगे कि दूसरी पंक्ति कोई बनाओ तो जड़ा, कविता के साथ खेलो, शब्दों के साथ खेलो, कोशिश करो, अभी अभी इसने तो दूसरी पंक्ति जोड़ी है, लेकिन आप अपने साथियों के साथ, अपने दोस्तों मित्रों के साथ, अपनी बहनों भाईयों के साथ, इस खेल को करो और अगली पंक्ती जोडनी की कोशिश करो अंत के साथ कितने तुख हो सकते हैं कौन-कौन से शब्द हो सकते हैं सबसे पहले क्या करो कि अंत के साथ कौन-कौन से तुख हो सकते हैं कौन-कौन से शब्द हो सकते हैं उन शब्दों की एक लिस्ट बनाओ सूची बनाओ औ और उन शब्दों को फिर अपने सपनों के साथ पिरो दो, कोशिश करो, है ना, कंत हो सकता है, संत हो सकता है, है ना, बहुत कुछ हो सकता है, आनन्त हो सकता है, कभी ने भी प्रयोग किया है, है ना, मंत हो सकता है, बहुत मंत्र हो सकता है, बहुत सी चीजें हो सकती है, तो क्पिल करके देखो बड़ा मज़ा आएगा बहुत सारे सब्यानें कि लायात्मक्ता को समझे मि Kelsey कर दे अर्भ गार करते क्या करते कया निराला की तरह ही बात करते या कुछ और कहते हैं, क्या कहते हैं? या नर्स है, जो लोग भी काम कर रहे हैं, वो सारे लोग क्या कहते हूँगे? तुम उंके लिए कविता बना के कोशिश करो, उनके लिए एक पेरग्राफ लिख के कोशिश करो, अनुई छहत बनाओ और तुम देखो वो कहेंगे तो क्या क्या कहेंगे? अब भी तो मुझे कोरोना से लड़ना है घर पे बैट के हमें कोरोना को हराना है हराना है, तो हराने के लिए क्या करना होगा अभी तो हम सबको बिल्कुल उत्साह से परिपूर्ण रखेंगे किसी का उत्साह खतम नहीं होने देंगे किसी को हारने नहीं देंगे अगर मालो परवता रोही है, परवत पे चढ़ रहा है, एवरिस्ट की चढ़ाई चढ़ रहा है, तो वो परवता रोही क्या करेगा? अरे अरे आओ, कोई असंभाव शब्द नहीं है तुम्हारी डिक्शनरी में, तुम्हारे शब्द कोश में अपने साथियों को क्या कहेगा? असंभाव नहीं है, एकदम चलते चलो, चलते चलो, आगे, अब बस जरा सा रह गया है, अब जरा सा रास्ता रह गया है, यही कहेग वो नहीं कहेगा कि एक बहुत लंबा रास्ता है, बहुत जादा उंचाई है, यानि थोड़ा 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 करके हम आगर बढ़ते चले जाएंगे, तो हमारी मंजिल हमारे साथ होगी, और हम जिस लक्षी को ले करके चल रहे हैं, तो हर शेत्र में जाकनी की कोशिश करो चाहे वो परवता रोही का शेत्र हो, चाहे डॉक्टर्स का देख लो, चाहे वैग्यानिक की दुनिया देखो, चाहे संगीत कार की दुनिया देखो, तो संगीत की दुनिया भी और हमारे मजदूर और किसानों की दुनिया भी देखो, जो मजदूर किसान कैसे कहेंगे, चा इसी भी हाल में हरते नहीं हैं, चाहे स्थितियां कितनी भी घराब हो, तो इन सारी चीजों पर हमें देखना पड़ेगा, अब इसमें देखो हरे हरे ये पात शब्द आया है, ये हरे हरे शब्द क्यों आया है भई, दो बार क्यों कहा होगा कभी ने, सोचाए कभी आपने, प पुष्पुपुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्पुष्प लेकिन जब एक हरेका अर्थ दूसरा होता तो यमक हो जाता ठीक है यहाँ पर वाबात नहीं गई एब कोमल गात अभी कोल शब्द आया है। कामल जा यहाँ पर गात क्या है। गात है ने शरीर talking from the J ж उसकी विशेशतभा Freeman मालो तुम्हें ये कभीता लिखनी होतीै कोमल की जगह कॉनसा शब्द लिखती कुण सा विशिशन लिखती है। सुदर शरीर और और बहुत साथियों को भी बताओ और आप लोग इसे जरूर करना कि वसंत पर और भी बहुत सी कविताएं आपने पढ़ी भी होंगी सुनी भी होंगी और आगको इंटरनेट पर भी मल सकती है कुछ पुरानी कवितायं उठा लिजिए गा पत्रिकायं उठा लिजिए गा उन पत्रिकाओं से वसंत संबंध ही कवितायों का एक संचैन तैहर करेए खुद वसंत संegen उन कवितायों को चुनिये यह लिखो कि यह कविताएं क्यों पसंद हैं, पहली बात तो ही आजानी चाहिए, फिर इन कविताओं में 10 कविताएं या 20 कविताएं आपने चुनी, तो उन 10 और 20 कविताओं में आपको क्या अंतर दिखाई पड़ रहा है, क्या अलग दिखाई पड़ रहा है, उसको एक पर आप में लिख दो, फिर ये भी लिख सकते हो कि कौन से नए शब्द आपको जानने को मिले, कौन से नए शेत्रों के बारे में जानने के मिले, और कौन से नए शब्द आपको जानने को मिले, यह भी लिखना, तो कोशिश करो और आप पाओगे कि एक बड़ी सुन्दर सी कि अपने खुद बना दी है, खुद एक चैन तयार कर दिया है और ये चैन आप अपने साथियों को भी सुनाईए, अपने अध्यापकों को भी सुनाईए और अपने आजपडोस वालों को भी सुनाईए मैं समझती हूँ कि आप वसंत को सुनाते सुनाते आप वसंत से परिपुन हो जाएंगे और ताज़गी, उत्साह और ये कभी भी आपका साथ नहीं छोड़ेगी आज ध्वनी पर हम इतनी ही चर्चा करेंगे, लेकिन इसका विता के संदर्ब में और भी बाते हम आप से करते रहेंगे, लेकिन आज की चर्चा यही खत्म होती है साथियो अभी आपने सुना पाठे चर्या पर आधारित ध्वनी शाला निर्माण सहयोग मिनाक्षी कुक्रेती और तनुगुप्ता, भन्यंकन शानु मुक्सीम और विकास सांगवान, निर्माण अजीत होरू, तथा प्रस्तुती CIET NCEAT नई दिल्ली भारत